नारी विज्ञान का अधिकारिक प्रसार क्या जाए क्योंकि राष्तार उसका बड़ा कंदर रहा है वो विश्टतिन ने रहे हैं और अंत्र में कहाना जाओंगा अलिवेट शिक्ष्टा कंदर को वेलनिस सेंटर की रूप में स्थाफना की जाए क्योंकि प्रणामरी स्थ्यम भी रूची देते हैं योग के अंदर भी आयूश के अंदर भी तुम्होंने विश्टा है कि आने वाले वक्त के अंदर आयूश मंताने और अधिक प्रवाई तरिकेट से कि इस मंताने के अंदर जो भी आजिवेद हो उमिपेति हो युनानी हो सभी तरह के जो सेक्टर है उसको मर्बूत करने में राज्टान में भी वो स्यों करेंगे और राष्टान का मैंने कहा कि इसो पिछेतर साल पहले अगर इस्ताब नहीं हो राष्टे आरवेश्टान जो कि इस रूप में हैं तो इसो पिछेतर साल के सबर बहुत लबा सबर होता है और जाजता नहीं सा इसी लिए संश्कत को भी और आजिवेश्ट को भी तुरसान मिलता रहा है आगे मिलता रहेगा इन इस सब्दों के साथ तो मैं अपनी बात्समात करता हूं धन्यवाद धन्यवाद आदरनिय मुख्यमंत्री महदई यह भी हमारा सवबाग्य है कि सवसर पर गुजरात के माननी मुख्यमंत्री स्री विजयरू पणी जी उपस्तित है मैं इस सवसर पर अपने विचार व्यक्तक करने के लिए आपको आमंत्रित करता हूं आज के समारम में उपस्तित भारत के लोगपुरिय प्रधानवंत्री जिनोंने विश्व में भारत को प्रतिष्ठा दी है ऐसे हमारे गुजरात के सफूत आदर्णिय प्रधानमंत्री अंद-रेंद्र भाई मुदी जी कारिकर में उपस्तित आदर्णिय राजपाल राजस्थान मान्य कलराज मिसर जी गुजरात के राजय पाल आदर्णिय आछार्य देवरत जी केंद्रिय मंत्री आयूस आधर्णिय श्रिपात नायक जी, गुजरात के नायब मुख्य मंत्री आधर्णिय नितिनबाई पतेल, हमारे मंत्रि मंदर के सब साथी, यहां के सांसद पुनम माडम जी, भरती बेंद सिया, आयूस केज सेक्रेटरी, चेर्मेन स्री राजेश कोटेचा जी, उपस्तित भाई और बेनों, सबसे पहले गुजरात की जन्ता की ओर से, आधर्णिय प्रधान मंत्री मोदी जी और स्रिपात नायक जी को, गुजरात की हमारी आयूवेद इन्यूवर्सिटी को, जो राष्ट्रिय इंपोर्टन्स, निशनल इंपोर्टन्स देने के लिए बहुत-बहुत अभार प्रगट करता हूँ, धन्यबाद भी देता हूँ, आज धन्यबाद की प्रधसी पावन आउसर है, कि दिन देवी सक्तिकी उनके द्वारा जो समुद्र मंतन हुआ था, उसमें संक, चक्र, दिविय आउसोधी, अमृत कलस, उसके साथ बगवान धन्यबाद की प्रगट हुए थे, और विराख भी हमारी प्रगवान धन्यबाद की वेदों के उपास देव थे, और उसका उतरन मनुष्य मात्र के दुख निवारन के लिए उनका उतरन हुआ था, और आयुवेद के प्रथम इंस्टुटिट ओब नेशनल इंपोर्टन्स का भी आज उतरन हो रहा है, ये भी हमारी एक खुशी की बात है, परंपिता ब्रह्मा जिनोंने सुष्टी रचना के वक्त आयुवेद का स्मरण किया था, आयुवेद के गनान जो पहले भी था, इसलिए स्मरण होता है, और जामनागर उसमें पूर्वा आयुवेद के जो गनान का उनका विरासत और आज नया स्वरूप से समाज के सभी लोगों को आयुवेद की बुरुद्धी के लिए एक प्रस्तूत होने के लिए जा रहा है, हमें बहुत गवरुवा है, आनन्द भी है, और मैं फिर से आर्दिक अभिनंदन करता हूँ, वेसे तो आयुवेद का इत्यास हमारे सवराष्ट में गढड़ा और उत्तर गुजात में पाटन में आयुवेद की पाच सालाय थी, और बाद में कोलेज के यूग में जामनागर और भावनागर आजादी के पहले भी आयुवेद की महाविद्या लई की स्थापना हो चुकी थी, और वडोध्रा में देश की प्रत्थम मैला के लिए एक आयुवेद्य कोलेज की प्रारम हुआ था और गुजरात में आयुवेद्य इनिवर्सिटी की स्थापना हो भी और उसके बाद देश में बाकी राजियों में भी आयुवेद्य का गठन हुआ, आज गुजरात में तीस से ज्यादा आयुवेद्य कोलेज कारियर रते हैं और आयुवेद्य सिक्सा के उपरांद आयुवेद्य की चिकिस्ता के लिए गर्रमेंट और गुजरात ने काफी काम किया, जब पतान मंत्री वाई मुख्य मंत्री थे तभी उन्होंने आयुवेद्य के विकास के लिए और इनिवर्सिटी को आगे बढ़ाने के लिए भी काफी कदम उठाए हैं। और मैं मानता हूँ कि गुजरात में कोरोना के खिलाब जो हमारा संक्रण को रोकने के लिए जो हम संगर्ष कर रहे हैं, उसमें आयुवेद्य अउसदों, आयुवेद्य दोक्टरों, आयुवेद्य के सभी लोगों ने एक महतुर्ण योगदान भी दिया है। यह आयुवेद्य कोलेज का धन्वंत्री मंदीर, यानि कि ए इन्युवर्सिटी जो हमारी है, एक विशाल मंदीर की तरह महल और भविया है, और यहां प्रथम संस्वधन केंद्र भी यहां से सुरूव आए। और देश के आयुवेद्य सेत्र में प्रथम इंस्टुटीट और नेशनल इंपोर्टन के स्वरूप में मात्र जहमनागर्द के लिए नहीं, लेकिन पुरे गुजरात के लिए एक आनंद और गवरों की बात है, और राश्टिय स्वर पर यह एक इंपोर्टन स्वास्य संस जो राजिय की भूमी पर हमेरे यहां हमें प्राप तो हुई है, तो स्वाभाविक इनका अधिक्तम लाभ काफी मिलने वाला है, विश्व भरके आयुवेद्य, विद्वान, चिकस्थ, वेगनानिक ये कार्य करेंगे, और गनान का सिद्धा लाभ गुजरात की जनता को मिल तो इसकी जनता को मिलेगा, और इस जामनागर के आयुवेद्य परिशर में हमारे चारो संस्था आज एक छत्र के नीचे आ गई है, और आयुवेद्य शत्र को आयुवेद्य चिकस्था जगत में एक दिम इन्युवर्सिती के नाते हम आगे बढ़ेंगे, मुझे ये भी ख किलोमेटर दूर, एम्स का भी राजकोट में जो निर्मान हो रहा है, तो ये अरोग्य सत्र में दोनों एक सक्सम संस्थाए भारत सरकार ने गुजरात को भेट के रूप में दिया है, भारत सरका का फिर से में अभार प्रगट करता हूँ, और इसके सयोग से आने वाले दिन में गुजरात एक नई उच्चाई और नई दिशा प्राप्त करेंगे, आयुवेद आउसोदो की मांग पुरे दुन्या में आज हो रही है, और गुनवत्ता युगतों आउसोदों, और साइन्टिपिकली एंडोर्समेंट के साथ इस उच्च गुनवत्ता की सिक्सम और य आईवद का महत्व पुरी दुन्या में प्रधान मंतरी जो जो जिस तरीके से उनको महत्व प्रदान किया, इसा आईवद का भी होगा, हमारे पुराना, पुरान वैद, उपनिसद, आईवद चिक्स्ता को पुरी दुन्या में रेकर्गनाइजेशन मिलेगा, फिर से कि हमारी इस संस्था को अपने नेशनल इंपोर्टन्स देने के लिए आपको फिर से धन्यवाद जेज़े गरिवी गुजराद भारत मता कीज़े तन्यवाद आधनिया मुख्यमंत्र जी इस अवसर पर मुझे यह गोशना करते हुए प्रस्नता हो रही है कि हमें विश्व स्वास्त्य संगत्रन के महानिदेशक डॉक्टर टेडरोस ग्रेबेसियस का अईरियोद दिवस संदेश राप्त हुआ है विश्व के प्रमुख स्वास्त्य संगत्रन के अध्यक्षक का यह संदेश विश्व भर में आईरियत के बढ़देव वर्चस्व का द्योतक है पिछले दिनों मानिय प्रदानमत्री जी का विश्व आईवेत संगत्रन के डिजी के साथ बात हुई थी उसी के बाद उनका यह संदेश प्राप्त हुआ है आईए विश्व स्वास्त्य संगत्रन के महानिदेशक यह में बिडियो संदेश सुने झाला खर्वाधे घडिटा अविजिक्टराब्तों अरेट हारे वाधेग नाप्याजिट रिर्म नेन्टे भी रिप्नेट टोब चाहिव मोद। इंदीर्ष इंद धी मेटाधे अजिद्टे इंद्टीट्या अधिनेंश्टी अवेडिश् इंदी अवेड़ा टेडिश्ट आसे रह जोल नाई जोल औरावले ये प्योली कोलों इन। प्रेजिसंग आधके अलप ङूब जह काल लेती टासी dr. यह काणगी मुझत WiFi बीूल शfat तरहुड लिए ल।ली सम्झेट आपी इ Charge स्क्राइ ile मिंस है की इशिब ऑ्रिश्ड अपर्श को अगेज काव खेले प्रिश्डेने एशमेran और 17 00 अवेरने मेश अगयर्把 काम 75 00 वार्ड DRO समन्स घास सबस्ट हो वह को कम दोख्यों और are का सबस्टी Q03 वार चासीब थाल कुल में बात्यक की इंप हो ट्राम। नाइक दोत है वार बाहिज वे Nebenka coverage and healthier safer fairer world finally I wish you a very happy Diwali I thank you दोन्यवाद डबले डीजी ने जो गोशना करी विशे शुप से लोबल सेंटर ओफ टैडिसल मेडिसीन इन इंडिया ये बहुत बड़ा लेंडमार्क है उसके लिए डबले जो का कुद धन्यवाद अब मैं मान्य प्रदान मंत्री जी को आईरवेद सिक्षणेवं अनुसंतान संस्थान इंस्टिट्ट्रोप टीचिंग एर डिसर्चीन आईरवेद जामनगर को राष्ट्रिय महत्वक्य संस्थान के रूप में राष्ट्र को समर्पित करने के लिए आमत्रित परता हूँ अब मैं मान्य प्रदान मंत्री जी को आमनगर के संस्थान का लुकारपन करने के लिए आमत्रित करता हूँ तन्यवाद मानी प्रदान मंत्री जी मैं अब मानी प्रदान मंत्री जी को अपने संबोधन के लिए आमत्रित करता हूँ केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्रिमान स्रिपाद नाई जी राजस्तान के मुख्यमंत्री स्रिमान अशो गहलोज जी गुजरात के मुख्यमंत्री स्रिमान विजय बाहरुपाणी जी राजस्तान के गवणर स्रिमान कल्राज जी गुजरात के गवणर स्रिमान आचार्य देवरत जी अन्य सभी मंत्री गण सांसद गण विदायक गण आउर्वेच से जुड़े सभी विद्वाजन देवी और सज्जनों आप सभी को धनतेरस भगवान धन्मंत्री की जेनती की बहुत बहुत छुपकामना है दन्मंत्री जीने आरोग्य के देवता माने जाते हैं और आउर्वेच की रचना भी उनके आशिरवात से हुई है आज के इस पावन दिन आईर्वेच दिवस पर भगवान धन्मंत्री से पूरी मानवजात की प्रारतना है कि वो भारत समेट पूरी दुनिया को आरोग्य का आशिस दें साथियों इस बार का आईर्वेच दिवस गुजरात और राजस्थान के लिए बिशेश हैं हमारे लिवा साथियों के लिए भी बिशेश हैं आज गुजरात के जामनगर में इंस्टिटूट अब टीचिंग और रिसर्च इन आईर्वेदा को इंस्टिटूट अब नेशनल इंपोर्टन्स के रुप में माननेता मिली है इसी तरह जाइपूर के राष्ट्रिय आईर्वेद समस्थान को भी डिम्ड उनिवर्सिटी के रुप में आज लोकार्पित किया गया है आईर्वेद में उच्च शिक्षा, रिसर्च और स्किल डेवलप्मेंट से जुड़े इन बहतरिन समस्थानों के लिए राजस्तान गुजरात के साथ ही पुरे देश को बहुत बहुत बधाई साथियों आईर्वेद भारत की एक विरासत है, जिसके विस्तार में पूरी मानवता की भलाई है ये देखकर कीस भारतिये को खुशी नहीं होगी कि हमारा पारंपरिक ज्ञान अब अन्य देशों को भी सम्रुद्ध कर रहा है आज ब्राजिल की राष्ट्रिय निती में आईर्वेद शामिल है भारत अमेरिका सम्मंध हो, भारत जर्मनी रिष्टे हो, आउश और भारतिये पारंपरिक चिकित सा पद्दती से जुड़ा से योग निरंतर बढ़ रहा है ये भी प्रतेग भारतिय के लिए बहुत गर्व की बात है कि डब्लू एचो ने और अभी डब्लू एचो के मुख्या और मेरे मित्र उन्होंने एक बहुत महत्वपण गोश्णा की है डब्लू एचो ने ग्लोबल सेंटर फर ट्रेडिशनल मेडिसीन इसकी स्थापना के लिए दुनिया में से भारत को चुना है और आप भारत में से दुनिया के लिए इस दिशा में काम होगा भारत को ये बड़ी जिम्मेदारी सौंपने के लिए मैं वर्ल्ड हेल्थ और नाशन का विशेश रुप से डब्लू एचे के महा निर्देशक मेरे मित्र डॉक्टर न्ट्रेडोस का भी रद ऐसे आभार व्यक्ता करता हूँ मुझे विश्वास है कि जिस प्रकार भारत फार्मसी अब दो वर्ल्ड इस रूप में उभरा है उसी पकार पारमपारिक चिकित्षा का ये सेंटर भी ग्लोबल वेलनेस का सेंटर बनेगा ये सेंटर दुनिया भर की ट्रेडिशनल मेडिसिन्स के विकास और उनसे जुड़ी रिसर्च को नई बुलंदिया देने वाला साबित होगा साथियों, बदलते हुए समय के साथ आज हर चीज इंटिग्रेट हो रही है स्वास्त भी इससे अलग नहीं है इसी सोच के साथ देश आज इलाज की अलग अलग पध्यतियों के इंटिग्रेशन सभी को महत्वदेनी की तरफ एक के बाद एक कदम उठा रहा है इसी सोच ने आउश को आईरुवेद को देश की आरोग निती हेल्थ पॉलिसी का प्रमूग हिस्सा बनाया है आज हम स्वास्थ के अपने पारंपारी खजाने को सिर्फ एक विकल्प नहीं बल्कि देश के आरोग्य का बड़ा आधार बना रहे हैं साथियों यह हमेशां से एक स्थापित सत्य रहा है कि भारत के पास आरोग्य से जुड़ी कितनी बड़ी विरासत है लेकिन यह भी उतना ही सही है कि यह ज्यान ज्यादातर किताबों में सास्त्रों में रहा है और थोड़ा बहुत दादी नानी के नुष्खों में रहा है इस ज्यान को आधुनिक आवश्चताव के अनुसार विक्सित किया जाना यह बहुत आवश्चत है इसलिए देश में अब पहली बार हमारे पुरातन चिकत्सा वाला ग्यान जो है उस ग्यान विज्ञान को 21 सदी के आधुनिक विज्ञान से मिली जानकरी के साथ भी उसको जोड़ा जा रहा है इंटीग्रेट किया जा रहा है नई रिसर्च की जा रही है तीन साल पहले ही हमारे यहां अखिल भारतिय आरुवेदिक संस्तान के सापना की गई है लिहे में सोवा रित्पा से जूड़ी रिसर्च और दूसरे अध्यन के लिए राश्ट्रियस सोवा रित्पा संस्तान विक्सित करने का काम जारी है आज गुजरात और राजस्तान के जिन दो संस्तानों को अपग्रेड किया गया है वो भी इसी सिलसिले का विस्तार है भाई और भेनों कहते हैं जब कद बढ़ता है तो दाइत्व भी बढ़ता है आज जब इन दो महत्वपुन संस्तानों का कद बढ़ा है तो मेरा एक आग्रवी है देश के प्रीमियम आईरुवेदिक संस्तान होने के कारण अब आप और आप सब पर ऐसे पाठ्रकम तयार करने की जिम्मेदारी हैं जो इंटरनेशनल प्रक्रिसिस के अनुकूल और वेज्ञानिक मानकों के अनुरूप हो मैं सिक्षा मंत्रा लए और UGC को भी आग्रे से कहूंगा कि आयूर भावती की और आयूर रथायन सात्र जेसे विशयों को लेकर नई संभावनाओं के साथ काम किया जाए इससे रिसर्च को जादा से जादा बढ़ावा देने के लिए इंटिग्रेटेड डॉक्टरल और पोस्ट डॉक्टरल केरुकुलम बनाने के लिए काम किया जा सकता है आज मेरा देश के प्राइवेट सेक्टर हमारे स्टार्ट अप से उनसे भी एक विशय साग रहे है देश के प्राइवेट सेक्टर नए स्टार्ट अप को आयूर वेट की global demand को study करना चाहिए और इस सेक्टर में होने वाली ग्रोथ में अपनी हिस्तेदारी सुनिशित करनी चाहिए आईरुवेट की लोकल शक्ति के लिए आपको दुनिया भर में भोकल होना है मुझे विश्वास है कि हमारे साजा प्रयासों से आयूशी नहीं बल्कि आरोग्य का हमारा पूरा सिस्टिम एक बड़े बड़लाव का साक्षी बरेगा साथियों अब भली भाती ये भी जानते हैं कि इसी साल सौंसत के मौनसुन सत्र में दो एतियासिक आयोग भी बनाए गए हैं पहला नेशनल कमिशन फर इनियन सिस्टिम सब मेडिसिन और दूसरा नेशनल कमिशन फर होम्योप्रथी यही नहीं नई राष्ट्रिय सिक्षानिती में भी भारत की मेडिकल एजुकेशन में इंटीग्रेशन की एप्रोज को प्रोजसाइट किया गया है इस पॉलिसी की भावना है कि एलोप्रथिक एजुकेशन में आयुरूवेद की बेसिक जानकारी जरूरी हो और आयुवेदिक एजुकेशन में एलोपेथिक प्रक्टिसिज की मूल जानकारी जरूरी हो ये कदम आयूश और भारतिय पारमपारी चिकित्सा पद्ददी से जूरी शिक्षा और रिसर्च को और मजबुत बनाएंगे साथियों 21 सदी का भारत अब टुकड़ों में नहीं होलिश्टिक तरीके से सोचता है हेल्ट से जुड़ी चुनोतियों को भी अब होलिश्टिक एप्रोच के साथ उसी तरीके से ही सुल्जाया जा रहा है आज देश में सस्ते और प्रभावी इलाज के साथ साथ प्रिवेंटिव हेल्ट केर पर वेल्नेस जादा फोकस किया जा रहा है आचारिय चरग ने भी कहा है स्वस्तस्य स्वास्तरक्षनम आतुरत्य विकार प्रशमनच यानि स्वस्त व्यक्ति के स्वास्त की रक्षा करना और रोगी को रोग मुक्त करना ये आउर्वेद के उद्देश है स्वस्त व्यक्ति स्वस्त ही रहे इसी सोच के साथ ऐसे हर कदम उठाये जा रहे हैं जिससे बिमार करने वाली स्थीत्या दूर हो एक तरफ साप सफाई, स्वच्छता, सवचालय, साप पानी, धुवा मुक्तरसोई, पोशन इन सभी पर ध्यान दिया जा रहा है तो वही डेड़ लाग हेल्थ और वैलनेश सेंटर्स हिंदुस्तान के कौने कौने में तयार किये जा रहे हैं इनमें विशेश तोर पर साड़े मारा हजार से ज़्यादा आयूस वैलनेश सेंटर्स पूरी तरह आयुरुवेट को समर्पित हैं आयुरुवेट से जुड़े बन रहे हैं साथियों वेलनेस का ये भारतिय दर्शन आज पूरी दुनिया को आकरशित कर रहा है कोरोना के इस मुश्किल समय ने फिर दिखाया है कि हेल्द और वेलनेस से जुड़ी भारत की ये पारंपारिक विद्या कितनी काड़र है जब कोरोना से मुकाबले के लिए कोई प्रभावी तरीका नहीं था तो भारत के घर-घर में हल्दी, दूद और काड़ा जैसे अनेक इम्मिनेटी बुष्टर उपाई बहुत काम आए इतनी बड़ी जनसंग्या इतनी गनी आबादी और ऐसा हमारा देश अगर आज समली हुई स्थिति में है तो उसमें हमारी इस परंपरा की भी एहम भूमी का रही है साथ्यों कोरोना काल में पूरी दुनिया में आउरुवेदिक प्रोडक्स की मांग तेजी से बड़ी है बीते साल की अपेक्षा इस साल सितंबर में आउरुवेदिक उत्पादों का निर्यात लगभग डेड़ गुना करीब करीब 45 प्रतिशत बड़ा है यही नहीं मसालों के निर्यात में भी काफी बढ़ोत्री दर्ज की गई है हल्दी अद्रक ऐसी चिंजे जो इमिनिटी बुस्तर मानी जाती है उनका निर्यात अचानक इस तरह बढ़ना यह दिखाता है कि दुनिया में आउरुवेदिक समाधानों और भारतिय मसालों पर विश्वास कितना बढ़ रहा है अब तो कई देशों में हल्दी से जुड़ी विशेश पेपदार्सों की भी प्रचलन बढ़ रहा है आज दुनिया के प्रतिश्टित मेडिकल जर्नल्स भी आउरुवेदि में नई आशा नई उमीद देख रहे हैं साथियों कोरोना के इस काल में हमारा फोकस सिर्फ आउरुवेदि के उप्योग तक ही सिमित नहीं रहा बलकि इस मुश्किल गड़ी का इस्तमाल आयूश से जुड़ी रिसर्च को देश और दुनिया में आगे बढ़ाने के लिए किया जा रहा है आज एक तरफ भारत जहां वैक्सिन की टेस्टिंग कर रहा है वहीं दूसरी तरफ कोविड से लड़ने के लिए आउरुवेदिक रिसर्च वर भी इंटरनेशनल कॉलोबरेशन को तेजी से बढ़ा रहा है अभी अभी हमारे साथी श्रिपाज जी ने बताया कि इस समय सो से जादा स्थानों पर रिसर्च चल रही है यहां दिल्ली में ही अखिल भारतिय आईरुवेदिक समस्तान ने जैसा अभी आपको विस्तार जे बताये गया दिल्ली पुलिस के असी हजार जवानों पर इम्मुनिटी से जुड़े रिसर्च की है यह दुनिया की सबसे बड़ी ग्रुप स्टड़ी हो सकती है इसके भी उत्सा अजनक प्रणाम देखने को मिले है आने वाले दिनों में कुछ और अंतराश्य परिक्षन भी शुरू किये जाने है साथियों आज हम आविर्वेदिक दमाओं जड़ी बुटियों के साथ साथ इम्मुनिटी को बढ़ाने वाले नुट्रेश्यस फूर्ट पर भी विश्यस बल दे रहे है मोटे अनाज यानि मिलेट्स का उत्पादन बढ़ाने के लिए आज किसानों को प्रोथसाइद किया जा रहा है यही नहीं गंगाजी के किनारे और हिमालई छेत्रों में औरगेनिक उत्पादों को बढ़ावा दिया जा रहा है आईवेट से जुड़े हुए पैड पाउदे लगाने पर बल दिया जा रहा है कोशिज यह है कि दुनिया की वेलनेस में भारत जादा से जादा कंट्रिबूट करे हमारा एक्सपोर्ड भी बढ़े और हमारे किसानों की आएमें भी बढ़ोत्री हो आईश मंतरा ले इसके लिए एक व्यापक योजना पर काम कर रहा है आपने भी देखा होगा कि कोवीड माहमारी शुरू होने के बाद आईवेदिक जड़ी बुटियां जैसे अस्वगंदा, गिलोई, तुलसी, आदी की किमतें इसलिए बढ़ी, क्योंकि मांग बढ़ी, लोगों का विस्वाथ बढ़ा मुझे बताया गया है कि इस बार अस्वगंदा की किमत पिछले साल के मुकामले दो गुनी से भी जादा तक पहुँची है इसका सीधा लाप इन पौधों, इन जड़ी बुटियों की खेती करने वाले हमारे किसान परिवारों तक पहुँचा है हाला कि अनेक जड़ी बुटियां है जिनकी उपयोगिता के बारे में अभी भी हमारे हाँ जागरुकता और बढ़ाने की ज़रूरत है ऐसे लगभक पचांस अउसद्य पहुदे हैं जिनकी सबजिया और सलात के रुप में खुब उपयोगिता है ऐसे में क्रिशि मंत्रा रहे हो आयुष मंत्रा रहे हो या फिर दूसरे विभाग हो सभी के सयुक्त प्रयासों से इस खेत्र में बड़ा परिवर्तन आ सकता है साथियों आयुरुवेश से जुड़े इस पूरे इकोसिस्टिम के विकास में देश में हेल्थ एन वेलनेस से जुड़े तूरिजम को भी बढ़ावा मिलेगा गुजरात और राजस्थान में तो इसके लिए असीम संभावनाएं भी हैं मुझे विश्वात है कि जामनगर और जैपूर के ये दोनों संस्थान इस दिशा में भी लापकारी सिद्ध होंगे एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आज छोटी दिवाली हैं कल बड़ी दिवाली हैं आपको आपके परिवार को भी मेरी तरब से इस दिपावली के पावन परवकी अनेक अनेक शुब कामनाएं हैं बहुत बहुत धन्यवाद तुन्यों आदमानिया प्रादन मते मोदें काया प्रादन मते हैं